सो गाइस DSLR MASTERY COURSE में आप सबका स्वागत है। आगे की वीडियो में हमने जाना कि जो भी हमारा DSLR होता है उसमें पे अलग अलग सेटिंग के बारे में हमने जाना। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि जो भी हमारा DSLR होता है उसमें setup manu आता है। उसमें यहाँ पे आप देखोगे जिसमें अलग अलग यहाँ पे आपको फीचर देखने को मिलता है। उसमें यहाँ पे आपको किस तरीके से सेटिंग करना है, किस तरीके से हमको सेटिंग रखना है ताकि हमारा जो भी DSLR है वो सही तरीके से वर्क करे, सही तरीके से हम फोटोग्राफी कर पाए। उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल के साथ यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, तो देखते रहे पूरी वीडियो। और अभी तक यहाँ पे मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हमारा DSLR है उसमें हम setup manu के बारे में हम देखने वाले हैं, यानी कि जो भी हमें फीचर दिए गए उसके बारे में हम स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल के साथ हम जानेंगे। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन है फॉर्मेट मेमोरी कार्ड, यानी कि जो भी हमारा एसडी कार्ड है जिसमें आप देख सकते हैं स्लॉट वन स्लॉट टू, यानी कि जो भी यहाँ पे मेरा DSLR है उसमें यहाँ पे स्लॉट टू इसमें यहाँ पे मैंने एसडी कार्ड डाला है, तो उसको यहाँ पे मैं फॉर्मेट करना चाहता हूँ तो यहाँ से फॉर्मेट कर सकता हूँ। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेव यूजर सेटिंग, कि जो भी हमारा एसडी कार्ड है यूनिट वन यूनिट टू इसमें से इमेज जो भी है ये वो किसमें यहाँ पे सेव करना चाहते हैं उसमें हम सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं रीसेट यूजर सेटिंग, यानी कि जो भी हमारा यूनिट वन और यहाँ पे यूनिट टू उसको यहाँ पे हम रीसेट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मॉनिटर ब्राइटनेस, यानी कि जो भी हमारा DSLR होता है उसके डिस्प्ले में हम मॉनिटर यानी कि जो भी हमारी लाइटिंग है वो यहाँ पे ज़्यादा करना चाहते हैं कम करना चाहते हैं, यानी कि देख सकते हैं तो यहाँ से हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं माइनस टू पे रखता हूँ क्योंकि वीडियो शूटिंग जो भी है वो अच्छे से हो सके इसलिए। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्लीन इमेज सेंसर है, यानी कि जो भी हम DSLR में लेंस अलग अलग यहाँ पे हम चेंज करते हैं। इसके बाद जो भी हमारा सेंसर होता है यानी कि इमेज सेंसर को हम क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यानी कि देख सकते हैं क्लीन नाउ पे आप देखोगे जिस पर यहाँ पे क्लिक करते हैं जिसकी वजह से जो भी हमारा DSLR है वो यहाँ पे बंद हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्लीन इमेज सेंसर, यानी कि जो भी हमारा इमेज सेंसर है वो यहाँ पे क्लीन हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप नीचे देखोगे जिसमें देख सकते हैं clean at startup and shutdown, यानी कि जो भी आपका DSLR है उसको यहाँ पे आप ऑन करते हो तो भी यहाँ पे क्लीन होगा और यहाँ पे ऑफ कर, ऑफ करते हो तो भी यहाँ पे क्लीन होगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं lock mirror up for cleaning, यानी कि जो भी आपका DSLR होता है उसको यहाँ पे आप क्लीन सेंसर से यहाँ पे क्लीन करते हो लेकिन यहाँ पे नहीं होता, यानी कि आप मैन्युअली क्लीन करना चाहते हैं, यानी कि जो भी आपका मिरर होता है DSLR के आगे आप देखोगे जिसमें यहाँ पे आपको मिरर को यहाँ पे क्लीन करना चाहते हैं, यानी कि मैन्युअली क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ से लॉक करके यहाँ पे जो भी मिरर है उसको यहाँ पे आप ऊपर उठा के यहाँ पे मिरर को क्लीन कर सकते हैं। जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्ट वाला यहाँ पे ऑप्शन आ गया है तो उस पर यहाँ पे आप क्लिक करते हो जिसकी वजह से जो भी यहाँ पे आपका मिरर है वो यहाँ पे ऊपर जाएगा, उसको यहाँ पे आप क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं image dust off red photo, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका DSLR होता है, यानी कि निकॉन का यहाँ पे आप DSLR यूज करते हो जिसमें यहाँ पे आपको कैप्चर एनएक्सडी सॉफ्टवेयर का यूज करना पड़ेगा, तभी यहाँ पे आप इमेज सेंसर को यहाँ पे क्लीन कर सकते हैं। यानी कि कहीं पे यहाँ पे सेंसर में डस्ट आ जाता है उसको यहाँ पे आप क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपका निकॉन का dslr है जिसमें यहाँ पे आपको कैप्चर एनएक्सडी सॉफ्टवेयर का यूज करना पड़ेगा, तब यहाँ पे आप क्लीन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखोगे जिसमें आप देख सकते हैं फ्लिकर रिडक्शन, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr होता है उसमें यहाँ पे आप फोटो खींचते हो या तो यहाँ पे वीडियोग्राफी करते हो, उसमें यहाँ पे आप 16 एस जे आर से यहाँ पे फोटोग्राफी कर सकते हैं या तो 15 एस जे आर से यहाँ पे आप फोटोग्राफी कर सकते हैं, यानी कि और यहाँ पे आप ऑटो में रखना चाहते हैं तो भी रख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं रिकमेंड करूंगा यानी कि जो भी आपका dslr है उसमें यहाँ पे आपको 16 एस जे आर से यहाँ पे आपको से यहाँ पे मैं फोटोग्राफी करता हूँ। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं टाइम जोन एंड डेटा, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे आप टाइम सेट करना चाहते हैं, इसके बाद यहाँ पे डेट सेट करना चाहते हैं, इसके बाद यहाँ पे डेट फॉर्मेट यहाँ पे आपको दिखाई देता है, यानी कि डी एम वाई इस तरीके से दिखाई देता है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डेली लाइट सेविंग टाइम, इस तरीके से यहाँ पे आपको सेटिंग दिखाई देता है। लेकिन यहाँ पे आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो आपकी मर्जी। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें यहाँ पे आपको लैंग्वेज यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे मैं इंग्लिश यहाँ पे रखता हूँ, आपको जो यहाँ पे आता है वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं ऑटो इमेज रोटेशन, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे आप इमेज को रोटेशन करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑन ही रखता हूँ। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी इन्फो, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे आप बैटरी के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं इमेज कमेंट, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे आप फोटोग्राफी करते हो जिसमें यहाँ पे जो भी यहाँ पे आपकी फोटो है उसमें यहाँ पे आप अपना नाम लिखना चाहते हैं या तो जो भी यहाँ पे आपका स्टूडियो है उसका नाम लिखना चाहते हैं, यानी कि वाटरमार्क जैसा काम होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप सेटिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ऑफ ही रखता। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं कॉपीराइट इन्फॉर्मेशन, यानी कि जो भी यहाँ पे आप फोटोग्राफी करते हो उसमें पे आप कॉपीराइट देना चाहते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा बंदा यहाँ पे आपकी फोटो को यूज ना करे तो यहाँ से आप कॉपीराइट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं ऑफ ही रखता हूँ। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं सेव स्लैश लोड ए सेटिंग, यानी कि जो भी यहाँ पे आपकी dslr की सेटिंग है उसको यहाँ पे आप एसडी कार्ड में सेव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दूसरे इसके बाद दूसरे कैमरे में यहाँ पे आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मेरा जो भी dslr है उसमें यहाँ पे मैंने एसडी कार्ड नहीं डाला, इसलिए यहाँ पे इस ऑप्शन को यहाँ पे नहीं दिखा रहा। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं वर्चुअल हॉरिजॉन्टल, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है वो यहाँ पे वर्चुअल है, हॉरिजॉन्टल है या तो लेआउट है, वो यहाँ से तय कर सकते हैं। कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है वो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे टेढ़ा करते हो तो यहाँ पे आपको दिखाता है कि सही तरीके से यहाँ पे स्थिर है। कि जो भी हमारा dslr है उसमें हम फोटोग्राफी या तो वीडियोग्राफी करने के लिए जाते हैं, जिसमें हम ट्राइपॉड पे लगाते हो, स्टैंड पे लगाते हो, तब हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं ऑन सीपीयू लेंस डेटा, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे लेंस नंबर है, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका लेंस नंबर है वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फोकल लेंथ, यानी कि जो भी यहाँ पे आपकी फोकल लेंथ है वो यहाँ से तय कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम अपर्चर यहाँ पे सेट कर सकते हैं, कि जो भी यहाँ पे आप सेट करना चाहते हैं वो यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो फोकस फाइन ट्यून, यानी कि देख सकते हैं ऑटो फोकस फाइन ट्यून को यहाँ पे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सेव वैल्यूज कर सकते हैं, इसके बाद डिफॉल्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिस्ट सेव वैल्यूज, इसमें यहाँ पे आप जो भी सेटिंग है वो यहाँ पे रखिए, उसमें यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे आपको करने की जरूरत नहीं। यानी कि जो भी हमारा ऑटो फोकस होता है उसको हम फाइन ट्यून करना चाहते हैं तब हमको इसका यूज़ करना है। और यहाँ पे ज़्यादातर यहाँ पे मैं रिकमेंड करूंगा इसका इस्तेमाल कुछ भी यहाँ पे आपको करने की जरूरत नहीं। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं एच डी एम आई, यानी कि जो भी हमारा H D M I cable आता है उसका हम यूज़ करना चाहते हैं तब हमको इस तरीके से यहाँ पे सेटिंग करना है, यानी कि जो भी हमारी सेटिंग है वो यहाँ पे आपको रखना, लेकिन यहाँ पे आपको ज़्यादातर ऑटो में रखना ताकि जो भी यहाँ पे आपका dslr है वो खुद में खुद यहाँ पे सेट करे। इसके बाद यहाँ पे डिवाइस कंट्रोल, यानी कि जो भी हम डिवाइस लगाते हैं इसको यहाँ पे आपको ऑन रखना है, यानी कि यहाँ पे आप ऑफ करना चाहते हैं तो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे आप ऑफ करना चाहते हैं तो भी यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो भी हमारा dslr होता है उसमें हम H D M I cable लगाते हैं तब हमको यूज़ करना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं जीपीएस, कि जो भी हमारा dslr होता है उसमें हम जीपीएस कनेक्ट करते हैं तब हमको इसका इस्तेमाल करना है, जिसमें यहाँ पे आप ऑन रखना चाहते हैं, यानी कि देख सकते हैं इनेबल डिसेबल यहाँ पे कर सकते हैं। Use GPS to set camera clock, यानी कि जो भी यहाँ पे आपका dslr है उसमें यहाँ पे जो भी हमारी टाइमिंग है उसको यहाँ पे सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। कि जब हम जीपीएस का यूज करते हैं तब हमको इस सेटिंग को यहाँ पे करना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं वायरलेस मोबाइल एडाप्टर है, कि जो भी हमारी सेटिंग है यानी कि जो भी हमारा dslr होता है उसमें अलग हम डिवाइस लगाते हैं, जिसमें यहाँ पे वाईफाई हो गया, ब्लूटूथ हो गया, या तो कोई भी ऐसा एडाप्टर लगाते हैं तब हमको इनेबल करना है। यानी कि जो भी हमारा मोबाइल है उससे हम कनेक्ट करना चाहते हैं, कंट्रोल करना चाहते हैं, तब हमको इसको इनेबल करना है। यानी कि मैंने कभी भी यहाँ पे यूज़ नहीं किया इसलिए यहाँ पे मैं डिसेबल रखता है, यानी कि ऑफ रखता हूँ। इस, इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नेटवर्क, यानी कि जो भी हमारा dslr होता है उसमें हम किसी नेटवर्क को यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं और यहाँ पे उसको कंट्रोल करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यानी कि सेट करना चाहते हैं जिसमें यहाँ पे वाईफाई हो, ब्लूटूथ हो, इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। यानी कि हम अलग से लगाते हैं वाईफाई तो यहाँ पे जो भी हमारा नेटवर्क ऑप्शन है वो यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे जिसमें देख सकते हैं फॉर्मर वर्जन, यानी कि जो भी हमारा dslr होता है उसमें हम फॉर्मर वर्जन को यहाँ पे चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड है तो उसको यहाँ पे हम अपग्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ से इस तरीके से हम सेटिंग कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो भी हमारा setup manu है उसके बारे में यहाँ पे मैंने बेसिक नॉलेज यहाँ पे आपको दे दी कि यानी कि कौन सा फीचर किस तरीके से काम कर सकता है। तो गाइज यहाँ पे आपने जान लिया कि जो भी आपका dslr होता है उसमें यहाँ पे आपको setup manu किस तरीके से करना है, किस तरीके से आपको सेटिंग रखना है, ताकि आप जो भी फोटोग्राफी करने के लिए जाए उसमें यहाँ पे आपको कोई भी ऐसी दिक्कत ना हो। सो गाइज इस कोर्स में भी बेसिक से लेकर एडवांस तक यहाँ पे आपको सिखाने वाला हूँ कि जो भी आपका dslr होता है उसमें यहाँ पे आपको किस तरह की सेटिंग करना है, किस तरीके से आपको सेटिंग रखना है, जो भी फोटोग्राफी करने के लिए जाए उसमें यहाँ पे आपको कोई भी ऐसी दिक्कत ना हो। सो गाइज इसके साथ में मैं वो भी बताने वाला हूँ यानी कि जो भी आपका dslr होता है उसमें यहाँ पे कोई भी ऐसी दिक्कत आ जाती है तो आप घर पे किस तरीके से इसका हल कर सकते हैं उसके बारे में भी बताता हूँ। ऐसा नहीं कि आपको कुछ भी बता देता हूँ। सो गाइज इस कोर्स में इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसी नई नई वीडियो आप देखते रहे, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। हम मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक जय माता जी, वंदे मातरम।